Hi guys, मेरा नाम सौम्या है एंड मैं वापस आ गई हूँ एक नए वीडियो के साथ। तो अपने इस चैनल पर मैं बहुत ज़्यादा बुक्स के बारे में बात करती हूँ। तो अगर आप एक बुक लवर हैं या बनना चाहते हैं तो आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चाहिए और बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस करना चाहिए। आज के इस वीडियो में मैं एक हिंदी किताब का रिव्यू करने जा रही हूँ जो मुझे ऑथर ने भेजी है और वो किताब है san sattavan अनसुनी दास्तान, जिसके लेखक हैं ashraf jamal। सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में हम सभी लोग जानते हैं क्योंकि हम सभी ने इसके बारे में अपने हिस्ट्री सब्जेक्ट में पढ़ा है। सन सत्तावन के बारे में सुनते ही हमारे जहन में जिन लोगों के नाम आते हैं वो है बहादुर शाह ज़फ़र, रानी लक्ष्मीबाई, नाना साहेब तात्या टोपे वगैरह। और हमारी जितनी भी जानकारी है वो इन्हीं लोगों के इर्द गिर्द घूमती है ज़्यादातर। लेकिन इस कहानी का शीर्षक है san sattavan अनसुनी दास्तान। तो ये एक ऐसी कहानी है जिसके बारे में ना तो कभी कहा गया ना कभी सुना गया। सन सत्तावन की क्रांति के दौरान जो असली घटनाएं घटी थी उन्हीं को आधार मानकर इस कहानी को लिखा गया है और इस किताब का जॉनरा है हिस्टोरिकल फिक्शन। अंग्रेज़ी हुकूमत के ख़िलाफ़ इंटॉलरेंस बढ़ती जा रही थी और बगावत की चिंगारियाँ सुलग रही थी। एक तरफ बहादुर शाह ज़फ़र, नाना साहेब और हज़रत महल जैसी शख्सियत और दूसरी तरफ शाहजहाँपुर और लखनऊ के बीच एक छोटे से गांव में रहने वाले इमाम अब्दुल रहमान, पंडित रामदास और कबीर जैसे आम लोग भी इससे अछूते नहीं थे। तो उस समय के बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र की लीडरशिप में ब्रिटिश रूल को उखाड़ फेंकने की कोशिश ही इस किताब का प्लॉट है और साथ ही साथ ये एक ऐसे स्वतंत्रता सेनानी की भी कहानी है जिसको इंडियन हिस्ट्री में ज़्यादा जगह नहीं मिली। ये कहानी शुरू से ही आपका अटेंशन बांध लेती है और बिना किसी अननेसेसरी डिटेल्स के बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ती है। पहले ही चैप्टर में बहुत सारी ऐसी बातें पता चलती हैं जो बहुत सारे रीडर्स को शायद नहीं पता होंगी। जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती जाती है, कहानी के असली पात्र कहानी के काल्पनिक पात्रों के साथ बड़ी स्वाभाविकता से जुड़ते जाते हैं। कहानी के काल्पनिक पात्र जैसे कबीर, अली जी, इमाम अब्दुल रहमान, पंडित रामदास बहुत ही रियल और एमिकेबल लगते हैं। उनके आपसी संबंधों के बारे में पढ़ना एक बहुत ही पॉजिटिव फीलिंग देता है और अलग-अलग धर्मों और संप्रदायों में आपसी प्रेम और विश्वास का बहुत ही सुंदर चित्रण है। इस कहानी में अंग्रेज़ी सरकार की तानाशाही और हमारे देशवासियों की बेबसी को दिखाया गया है। इस कहानी को पढ़कर आपको ये महसूस होता है कि उस समय का जीवन कितना कठिन और संघर्षों से भरा रहा होगा। विशेष तौर पर आखिरी चैप्टर इस स्टोरी में बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली है और वो आपको काफ़ी इमोशनल भी करता है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि इस कहानी में एक ऐसे फ्रीडम फाइटर की बात की गई है जिनके बारे में ना तो मैं ना तो मेरी जानकारी में कोई भी जानता था। उनका नाम है मौलवी अहमदुल्ला। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो भी उनके योगदान थे उनके बारे में मुझे कुछ नहीं पता था इस कहानी को पढ़ने से पहले। इस कहानी को पढ़ने के बाद मैंने गूगल पे उनके बारे में बहुत कुछ पढ़ा। ये कहानी हमारे मन में देशभक्ति की भावना जगाती है और एक ऐसे समय की याद दिलाती है जिसको हम सब भूले बैठे हैं। सांप्रदायिक एकता और प्रेम में कितनी ताकत होती है, ये कहानी एक उसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है।
इस किताब की भाषा हिंदुस्तानी है, यानी इसमें हिंदी और उर्दू का मिक्स है और इस किताब में एक सौ छियासी पेज हैं और बहुत जल्दी जल्दी पढ़ी जाती है क्योंकि इसकी गति बहुत तेज़ है, तो ये एक quick reads है। इस किताब का राइटिंग स्टाइल मुझे अच्छा लगा। इस किताब में ऐसे कई सारे उर्दू के वर्ड्स थे जिनको मैंने पहली बार पढ़ा, मेरे लिए काफ़ी नए थे, लेकिन पूरा सेंटेंस पढ़ती थी तो उनका मीनिंग क्लियर हो जाता था। अगर आप एक ऐसे रीडर हैं जो सिर्फ हिंदी किताबें पढ़ते हैं और आपको हिंदी और उर्दू मिक्स वाली किताबें पढ़ने की आदत नहीं है तो ये किताब आपके लिए थोड़ी चैलेंजिंग प्रूव हो सकती है। ऑल्दो इस किताब में कई ऐसी जगहें थी जहाँ पे उर्दू वर्ड्स के साथ साथ ब्रैकेट में उनका हिंदी मीनिंग भी दिया हुआ था। एक बात जो थोड़ी मैं अलग मेंशन करना चाहूँगी वो ये है कि मुझे इस किताब का फ़ॉन्ट साइज़ बहुत अच्छा लगा क्योंकि वो बहुत कन्वीनियंट था। कई बार किताबों में फ़ॉन्ट साइज़ेस बहुत छोटे होते हैं जिनकी वजह से रीडिंग एक्सपीरियंस काफ़ी टफ हो जाता है और जो लोग रेगुलर बेसिस पे रीड करते हैं वो इस बात को ज़रूर समझ सकते हैं। तो मैं इस बात को ज़रूर मेंशन करना चाहूँगी। san sattavan अनसुनी दास्तान जिसके लेखक हैं ashraf jamal, एक ऐसी किताब है जो जल्दी पढ़ी जाती है, इन्फॉर्मेटिव है और इंटरेस्टिंग है। अगर आपको हिस्ट्री में इंटरेस्ट है और अगर आप एक ऐसी किताब पढ़ना चाहते हैं जिसकी भाषा हिंदुस्तानी है, जो कि हिंदी उर्दू मिक्स होता है, तो आप ये किताब ज़रूर पढ़ सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को दे दिया है। तो गाइज़ ये मेरा रिव्यू था, आई होप आपको पसंद आया हो। अगर आपको मेरे सोशल मीडिया पे मुझसे कनेक्ट करना हो, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक, तो उन सब चीज़ों के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। ये वीडियो अभी मैं यहीं एंड कर रही हूँ। आई होप आप सब लोग अपना ध्यान रख रहे हैं और आप सब लोग सेफ हैं। आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।